हाँ देखिए mathematics class ninth exercise 13.1, तो इसका सेकंड क्वेश्चन बता रहा हूँ। यहाँ पे लिखा है the length width and height of a room are 5 metre, 4 metre and 3 metre respectively. तो यहाँ लिख लेते हैं हम सॉल्यूशन। लेंथ दी हुई है 5 मीटर, विड्थ 4 मीटर और हाइट जो है वो 3 मीटर, ठीक है। तो 5, 4 और 3 respectively. Find the cost of white washing. आपको कॉस्ट फाइंड करना है। वाइट वाइट वॉशिंग यानी कि जो कलर वगैरह कराते हैं दीवार पर, उसके लिए, ठीक है। White washing the walls of the room, उस कमरे की दीवारों पे, एंड the ceiling. Ceiling का मतलब ये हुआ चारों तो दीवारें हो गई, उसके बाद सीलिंग ऊपर की जो छत है, जैसे ऊपर जो पंखा लगता है उसको हम सीलिंग फैन बोलते हैं, तो ऊपर की जो छत है उसको सीलिंग बोलते हैं हम, ऐसे। इसके बाद अब देखो तो यहाँ पे क्या लिखा है आगे, ceiling at the rate of, rate जो है वो क्या है 7.50 यानी साढ़े सात रुपये पर मीटर स्क्वायर के हिसाब से, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम इसका एरिया पहले फाइंड करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे बोला क्या है, देखो जो वाइट वॉशिंग होगी वो चारों तो दीवार पे होगी, समझना, और सीलिंग पे ऊपर, नीचे फ्लोर पे नहीं होगी, फ्लोर पे तो वैसे भी नहीं होती, ठीक है। यानी कि एक फ्लोर छूट जाएगा, लेंथ विड्थ छूट जाएगी। तो हम क्या करेंगे इसमें देखो जो फॉर्मूला लगेगा वो ये रहेगा। सबसे पहले हम लिखेंगे एरिया, एरिया जो वाइट वॉश के लिए यूज हो रहा है, you, use for white washing, white washing के लिए जो एरिया यूज होगा उसके लिए उसका एरिया फाइंड करेंगे। तो देखो चारों दीवारों के लिए क्या होता है, two L plus B into H, ये तो हो गया कमरे की चारों दीवारों के लिए, और फिर सीलिंग के लिए length width plus length width, ठीक है। अब इसमें वैल्यू रख देते हैं, ये वैल्यू सामने है। तो देखो टू लेंथ एल कितना है फाइव प्लस बी है फोर और एच जो है वो थ्री है प्लस एल बी, एल है फाइव और बी है फोर। देखो टू फाइव और four nine into three plus five four जा ट्वेंटी, नाइन टू जा एटीन, एटीन थ्री जा फिफ्टी फोर प्लस ट्वेंटी। देखो इसका इसमें इंटू किया, इसका इसमें इंटू किया, फिफ्टी फोर आ गया। अब दोनों को ऐड कर दो तो फोर और ये सेवन आ गया, सेवेंटी फोर, और ये मीटर में है तो मीटर स्क्वायर, ये तो एरिया आ गया जिसमें कलर कराना है, ठीक है। अब कॉस्ट पूछा है ना, find the cost of white washing, तो लिखेंगे अब, इसलिए cost of वाइट वॉशिंग, तो वाइट वॉशिंग की कॉस्ट कितनी आ जाएगी रुपीज़, देखो 74 में किसका इंटू कर देंगे, 7.50 पर मीटर स्क्वायर के हिसाब से है, तो 7.50 इसका इंटू कर देंगे, ठीक है, इंटू कर देंगे वही आंसर आ जाएगा। इंटू यहाँ साइड में लिख लेता हूँ मैं, 7.50 में इंटू किसका करेंगे, 74 का, तो दो डिजिट बाद पॉइंट है तो यहाँ पॉइंट आ जाएगा, तो जीरो हट जाएंगे, तो क्या आ जाएगा रुपीज़ 555, 555 आंसर, ठीक है।